Assalam o alikum viewers, welcome to my channel saba's style. Viewers, आप सब कैसे हैं? Aj ki is video me mein आपके साथ बहुत ही प्यारा capri design share करूंगी। तो व्यूअर्स, इसके लिए मैंने अपने सिंपल capri की कटिंग कर ली है और ये capri की हमने साइड में डिज़ाइन बनाना है। तो साइड में लंबाई में हम इस तरह से यहाँ पर छः इंच पर निशान लगाएंगे और सेंटर में यहाँ पर हम विड्थ में इसकी जो है एक इंच तक हम फैब्रिक को कटिंग कर लेंगे। ये बिल्कुल बराबर हमने एक इंच पर निशान लगाने लगाते जाना है ऊपर छः इंच तक। अभी हमने अपने capri को डबल करके रखा हुआ है और इस तरह से हमने अपने इस जो हमने निशान लगाए हैं उन्हीं निशान पर रखकर हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। इस तरह से हमारी capri की लंबाई में से दो इंच तक फैब्रिक जो है वो इस तरह से कटिंग हो जाएगा। हमने सेंटर से ये फैब्रिक दो इंच तक विड्थ में हमने ये फैब्रिक निकाल लिया। ऐसे ही दूसरे जो आपका capri है उसमें से भी आपने फैब्रिक को कटिंग कर लेना है। अभी हम इसके ऊपर डिज़ाइनिंग करेंगे तो सबसे पहले हमने कंट्रास्ट कलर की पाइपिंग लेनी है और अभी हमने इस मगज़ी को अपनी ये जो हमारी capri है उसकी सीधी वाली साइड पर रखकर हमने इसको स्टिच करना है। नीडल को हम अंदर की तरफ रखेंगे यहाँ से और इस तरफ हम घुमा लेंगे मगज़ी को। उसके बाद इस तरफ हम सुई को अंदर रखकर और इस तरफ हम मगज़ी लगा लेंगे। एक पैर तक कपड़ा हमने सिलाई में लेना, ज़्यादा फैब्रिक हमने सिलाई में भी नहीं लेना। और इस तरह से हमने यहाँ पर मगज़ी को अटैच कर लिया है और अभी यहाँ पर नोक पर हमने इस तरह से मगज़ी को कटिंग कर लेना है ताकि ये अच्छी तरीके से बैठ जाए। अभी हम इस मगज़ी को उल्टी वाली साइड पर पलटा लेते हैं इस तरह से। ये हमने मगज़ी लगा ली है और अब यहाँ पर हमने सिंपल फैब्रिक लेना है। इसकी चौड़ाई हमने तीन इंच तक ली है और इसको हमने इस तरह से डबल करना है। डबल करने के बाद हमने पहले इसको छोटी वाली साइड से और इसके बाद हमने लंबाई वाली साइड से हाफ इंच तक कपड़ा सिलाई में लेकर इसको स्टिच कर लेना है। व्यूअर्स, इसकी लंबाई जो है वो मेरे पास जितनी बर की लंबाई थी मैंने उतनी ली है, मेजरमेंट मैंने नहीं की। अभी हमने इसकी पट्टियाँ कटिंग करनी है तो इसलिए मैंने लंबाई में इसको ज़्यादा लिया। अब हमने किसी चीज़ की मदद से इसकी जो सिलाई वाली साइड जो छोटी हमने सिलाई लगाई थी उस सिलाई वाली साइड से आपने पलटा लेना है। उसके बाद व्यूअर्स हमने इसकी सिलाई को अभी सेंटर में रखकर इसको प्रेस कर लेना है। प्रेस हमने कर लिया। अब साढ़े तीन इंच तक लंबाई में हमने इसकी पट्टियाँ कटिंग कर लेनी है।
ये देखिए तीन चार मैंने ये पट्टियाँ कटिंग कर ली, ऐसे ही हम और पट्टियाँ कटिंग कर लेंगे। उसके बाद हमने इसको अपने यहाँ पर जो हमारा सेंटर का गैप है इसमें इस तरह से सेट करना है। ये आगे रखेंगे और लास्ट पर जितनी यहाँ पर आपकी पट्टियाँ आएंगी आपने उतनी अटैच कर लेनी है। और यहाँ से आपने पहली जो पट्टी लगानी है वो हाफ़ इंच तक आपने ये फैब्रिक को छोड़कर फिर आपने पहली पट्टी लगानी है और सारी पट्टियों के सेंटर में एक एक पैर का गैप रखना है, बिल्कुल साथ जोड़कर पट्टियाँ नहीं स्टिच करनी। ये मेरी यहाँ पर चार पट्टियाँ आई हैं और अभी हम यहाँ पर मगज़ी के साथ साथ सिलाई लगा रहे हैं। मगज़ी के ऊपर नहीं आपने सिलाई लगानी, लेकिन मगज़ी के साथ साथ आपने किनारे की सिलाई लगानी है। और यहाँ पर अभी हमारी सेंटर का जो गैप है वो सवा दो इंच तक है, क्योंकि एक एक पैर तक हमारा सिलाई में भी फैब्रिक किया है। तो अभी यहाँ पर हमने इन पट्टियों को ढाई इंच तक रखना है। इसको हमने एक से डेढ़ पैर तक ज़्यादा रखना है, थोड़ा सा हमने लूज़ इन पट्टियों को रखना है, बिल्कुल हमने ये पट्टियाँ बराबर नहीं रखनी। ये सारी पट्टियाँ हम इस तरह से, ये भी ढाई इंच तक अभी विड्थ में मेरी पट्टी है। वैसे हमारा सेंटर का गैप सवा दो इंच तक है, लेकिन ये पट्टी जो है वो मैंने ढाई इंच तक ली है क्योंकि हमने थोड़ी सी लूज़ रखनी थी। और अब यहाँ पर हम सिंपल फैब्रिक लेंगे capri के साथ का ही। और और यहाँ पर व्यूवर्स इसकी जो चौड़ाई है वो सवा दो इंच तक है। तो हमने जो सिंपल फैब्रिक लिया है इसके ऊपर हम सवा दो इंच पर निशान लगा लेंगे ताकि हमारी पट्टी है जो वो बिल्कुल सेट होकर आए। अभी इस जो हमने सिंपल फैब्रिक लिया इसकी चौड़ाई मैंने साढ़े तीन इंच तक ली है, क्योंकि एक एक इंच तक दोनों तरफ से सिलाई में भी जाएगा। तो ये मैंने पूरा बिल्कुल बराबर सवा दो इंच पर निशान लगा लिए हैं। आप ऐसे भी निशान डाल सकती हैं या चौक की मदद से। मेरे पास अभी चौक नहीं था तो मैं पेंसिल की मदद से आपको निशान लगा कर दिखा रही हूँ ताकि आपको अच्छे से आइडिया हो जाए। अभी हमने जो निशान लगाए हैं उसके ऊपर हमने मगज़ी को रख कर स्टिच करना है और मगज़ी के ऊपर पहले जो हमने सिलाई लगाई है उसी सिलाई के ऊपर रख कर हमने यहाँ पर सिलाई लगानी है। अब इस तरफ से भी हमने जो निशान लगाए हुए हैं ना, उसी निशान के ऊपर रख कर हमने इस मगज़ी को स्टिच करना है। और यहाँ से मेरी ये वाली सेंटर वाली एक पट्टी थोड़ी ज़्यादा है तो यहाँ पर मगज़ी को मैं इस तरह से मगज़ी के अंदर की तरफ पट्टी को कर दूँगी ताकि ज़्यादा ही यहाँ से ये लूज़ ना हो। बस हल्की हल्की हमने लूज़ रखनी है, ज़्यादा भी नहीं हमने लूज़ रखनी। और अभी यहाँ पर नीचे जो हमने निशान लगाया नीचे वाले फैब्रिक के ऊपर, उसी फैब्रिक की आपने जो हमने निशान लगाया उसी निशान के ऊपर रखकर आपने मगज़ी को रख कर यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है।
अभी यहाँ पर देखिए हमारी फिंगर यहाँ पर इस पट्टी में आनी चाहिए, इतना आपने इसको लूज़ रखना है। अब इसकी पैंचे वाली साइड पर हम फ्रिल अटैच करेंगे। तो frill बनाने के लिए हमने तीन इंच तक चौड़ाई में फैब्रिक लिया और फैब्रिक की जो लंबाई है हमने अपने capri के पैंचे से डबल लिया। मेरा capri का पैंचा अभी यहाँ पर सतारह इंच तक है तो मैंने इसकी जो लंबाई है वो चौंतीस इंच तक ले लिया है। और अभी यहाँ पर हमने व्यूवर्स हाफ हाफ इंच के प्लेट डालने हैं इसकी फैब्रिक की ओपन वाली साइड पर। ये हमने प्लेट से इस तरह से बिल्कुल साथ साथ ही डालते जाना है। और ये मैंने प्लेट डाली है। अब इन प्लेट्स को हम अपने capri के ऊपर अटैच करेंगे। capri को हमने सीधा रखना है और प्लेट्स को हमने इस तरह से इसके ऊपर उल्टा करके रखना है। हाफ इंच तक हमने कपड़ा सिलाई में लेना है। एक इंच के करीब हमारे ये प्लेट्स तैयार हो जाएंगे क्योंकि हमने तीन इंच तक फैब्रिक लिया था, डबल करके हमने प्लेट्स डाले हैं तो डेढ़ इंच तक इसकी विड्थ है। और अभी हम इस तरह इन प्लेट्स को इस तरफ कर लेते हैं। जो कपड़ा हमने सिलाई में लिया उसको हम capri की तरफ कर लेंगे और यहाँ पर हम इसके ऊपर किनारे की सिलाई लगा लेंगे। ये इतना capri हमने हमारा जो है वो stitching कंप्लीट हो चुकी है। अब हमने जो हमारी पट्टियाँ हैं उनके बिल्कुल सेंटर में हमने यहाँ पर चुनट्स डालनी है और ये आप इसका सेंटर कर लीजिएगा। उल्टी वाली साइड से हमने सिलाई इस जो हमारे पास सुई है उसमें हमने डबल धागा डाला हुआ है और अभी हमने इसके सेंटर में इस तरह से छोटे छोटे हम टांके लगाएंगे। उसके बाद हम धागे को खींचेंगे। ये देखिए हमने इस तरह छोटे छोटे हमने टांके लगाए हैं और धागे को हमने इस तरह से खींचा है तो ये इसके सेंटर में चुनट्स आ गई हैं। और अभी व्यूवर्स हमने यहाँ पर इन चुनट्स के ऊपर कंट्रास्ट कलर का हम पर्ल्स भी लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने नॉर्मल साइज़ का पर्ल लिया एक और इसको हम इन चुनट्स के ऊपर अटैच कर लेंगे। कंट्रास्ट कलर का हमने लिया है, आप अपने हिसाब से कोई भी पर्ल जो है वो अटैच कर सकती हैं। और ये देखिए कितने खूबसूरत लग रहा है यहाँ पर। ये अच्छी तरह से आपने डबल टांका लगाकर इसको अंदर वाली साइड से उल्टी वाली साइड से गिरा लगा लेनी। ऐसे ही हमने बाकी सारी पर्ल्स भी ऐसे ही अटैच कर लेंगे। तो ये देखिए कितना खूबसूरत सा सिंपल सा और इजी सा हमारा capri design रेडी हो चुका है। आप इस capri design को ज़रूर ट्राई करिएगा और मेरे साथ इंस्टाग्राम पर शेयर भी करिएगा। और इस तरह के मज़ीद खूबसूरत डिज़ाइन देखने के लिए मेरे चैनल को विज़िट कर लीजिएगा। और आज का मेरा डिज़ाइन आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में बताना मत भूलिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होती है। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। Thanks for watching.